सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का welcome है Poonam Kaur Recipess में। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए पोहे का एक बहुत अच्छा सा नाश्ता लाई हूँ। इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक कप पोहा ले लिया है। इसे हम एक बर्तन में डाल देंगे और इसमें हम पानी डाल देंगे। हमें इसमें इतना पानी डालना है जो हमारा पोहा है वो अच्छी तरह से भीग जाए। अब पोहे को पानी में हम तीन मिनट तक छोड़ देंगे, ज़्यादा नहीं रखेंगे, बस तीन मिनट काफ़ी हैं। इतनी देर में जो हमारा पोहा है वो सॉफ्ट हो जाएगा। तब हम क्या करेंगे, इस तरह से दोनों हाथों के प्रेशर से पोहे में जो एक्स्ट्रा पानी है उसको निकाल देंगे और पोहे को एक अलग बर्तन में रखते जाएंगे। सो हमारा जो पोहा है वो अच्छी तरह से फूल कर तैयार हो चुका है। तो ये रहा हमारा पोहा। दबाने से, अच्छी तरह से प्रेस करने से मसल रहा है, मतलब ये बिल्कुल रेडी है। इसके लिए यहाँ पर मैंने आधे कटोरी दही ले ली है जो कि चार चम्मच के करीब है, और चार चम्मच मैंने यहाँ पर सूजी ले लिया है, बिल्कुल बारीक वाली ये सूजी है। तो अब ये तीनों चीज़ें हमारी रेडी हो चुकी। तो आप या तो किसी ब्लेंडर जार में या तो किसी मिक्सर जार में इन तीनों चीज़ों को हमें पीसना है। हम पीसेंगे तो हमारा काम जल्दी हो जाएगा, साथ ही हमें जो रिज़ल्ट मिलेगा वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा मिलेगा। एक और बात, इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से पीसने के लिए आपको आधे कटोरी के करीब पानी की ज़रूरत लगेगी। तो आप थोड़ा सा पीस लीजिए, फिर थोड़ा पानी डाल दीजिए, फिर थोड़ा पीस लीजिए, फिर पानी डाल दीजिए। तो ज़रूरत के हिसाब से हम इसमें पानी डाल देंगे। तो आधा कटोरी मैंने यहाँ पर पानी पीसते वक्त इस्तेमाल किया है। तो अब इसे अच्छी तरह से पहले हम पीस कर रेडी कर लेते हैं। अब जब ये अच्छी तरह से पिस जाएगा, देखिए मैंने बिल्कुल पतला ऐसे नहीं पीसा है क्योंकि जार में जितना आया मैंने सारा डाल दिया। अब मैंने इस मिश्रण को एक बर्तन में निकाल दिया, एक बोल में निकाल दिया है। मिश्रण अच्छी तरह से पिस चुका है पर काफ़ी गाढ़ा है और इतना गाढ़ा मिश्रण हमें नहीं चाहिए, तो इसलिए मैं आधा कप पानी इसमें और डालूंगी। मतलब ओवरऑल मैंने एक कप पानी डाला, आधा कप पीसते वक्त और आधा कप अभी। अब मैंने इसमें डाल दिया आधा छोटा चम्मच नमक और साथ ही हम इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसकी जो है एक मिश्रण जो बनकर तैयार हुआ है वो बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है। एक मीडियम कंसिस्टेंसी का मिश्रण हमें चाहिए जो कि बनकर हमारा तैयार हो चुका है। तो अब इस मिश्रण को आप ढक्कन लगाकर साइड में रख दीजिए ताकि ये मिश्रण जो है सेट हो जाए। तब तक हम इसके लिए स्टफिंग बनाकर तैयार कर लेते हैं। अब स्टफिंग बनाने के लिए यहाँ पर कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा बटर गरम कर लिया है। जैसे ही आपका बटर गरम हो जाएगा हम उसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा और अदरक और लहसुन की पेस्ट। जब अदरक और लहसुन की पेस्ट और जीरा भुन जाएंगे तब हम उसमें डालेंगे एक प्याज।
एक टमाटर बारीक टुकड़ों में कटा हुआ, एक शिमला मिर्च छोटी सी थी, इसको भी मैंने बारीक टुकड़ों में काट कर इसमें डाल दिया है। सब्जियों में आप जो भी चाहें वो पसंद से अपने डाल सकते हैं। मेरे पास यहाँ पे पनीर अवेलेबल थी तो मैंने पनीर के भी छोटे छोटे पीसेस करके इसमें डाल दिए। मटर डाल दिया है मैंने, ये फ्रोज़न मटर है। अगर आप फ्रेश मटर का इस्तेमाल करें तो उन्हें उबाल कर इस्तेमाल करें। साथ ही तीखेपन के लिए हम इसमें डालेंगे एक से दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अब इन सारी सब्जियों को हमें हाई फ्लेम पर भुनना है। जैसे आप फ्लेम का, गैस का फ्लेम हाई कर देंगे, सब्जियाँ अपना पानी छोड़ना शुरू कर देंगी। तो जैसे ही सब्जियाँ अपना पानी छोड़ना शुरू करेंगी तब हम इसमें डालेंगे कुछ सूखे मसाले, जैसे कि नमक आधा छोटा चम्मच, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई चम्मच पिसी हुई काली मिर्च का पाउडर। काली मिर्च का पाउडर ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। इन सब्जियों को अब हम मिक्स कर लेते हैं। हमें इन्हें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना, हाई फ्लेम पर ही सात से आठ मिनट तक हम इसे पकाएंगे बीच बीच में चलाते हुए, क्योंकि ये सब्जियां जो है बहुत जल्दी से पकने वाली हैं और हमें अगर इन्हें बहुत ज़्यादा पकाएंगे तो ये गल जाएंगी, जिससे इनका टेस्ट जो है अच्छा नहीं लगेगा। तो हमें बस इनमें करारापन चाहिए और इनका कच्चापन चला जाना चाहिए। अब सात से आठ मिनट के बाद जब हमारी सारी सब्जियां अच्छी तरह से भुन जाएंगी तब हम इसमें डालेंगे प्रोसेस चीज़। यहाँ पर अगर आप चीज़ का इस्तेमाल कर रहे हैं तो प्रोसेस चीज़ का ही इस्तेमाल करें। गैस का फ्लेम बंद करके इसे अच्छी तरह से मिला लें, क्योंकि सारी सब्जियां गर्म हैं तो हमारी जो चीज़ है वो झटपट से मेल्ट हो जाएगी। तो अब बस हमारी स्टफिंग बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम इसे गैस से नीचे उतार देते हैं। जब तक हमारी स्टफिंग बन रही थी तब तक हमारे पोहा और दही के मिश्रण ने भी आराम कर लिया होगा, सेट हो गया होगा। ये देखिए, मैं आपको दिखा देती हूँ, अच्छी तरह से ये सेट हो चुका है, थोड़ा गाढ़ा भी हो चुका है पहले के कंपेयर में। तो बस अब ये बिल्कुल रेडी है। तो चलिए अब हम इसका नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। इसका नाश्ता बनाने के लिए हम गैस पर एक तवा गरम कर लेंगे। सिंपल तवे पर भी आप इसे बना सकते हैं, नॉन स्टिकी पर भी बना सकते हैं। तो अब इस पर थोड़ा सा बटर लगा लें या तेल लगा लें। जब हमारा तवा अच्छी तरह से गर्म होगा तब हम इसमें इस तरह से मिश्रण डालेंगे। ये देखिए, तवा बहुत अच्छी तरह से गर्म होना चाहिए। उसके बाद चम्मच की हेल्प से हम इसे थोड़ा फैला देंगे। याद रखें, हम इसे बिल्कुल पतला नहीं करेंगे, थोड़ा सा मोटा ही रखेंगे थिकनेस में। उसके बाद आप इसे ढक्कन लगाकर एक साइड से पक एक साइड से अच्छी तरह से पका लें। हमें इसे बहुत ज़्यादा अलटना पलटना नहीं है। जब आप देखें कि एक साइड से अच्छी तरह से पक चुका है तब हम इसे टर्न कर देंगे। आप देख पा रहे हैं इसका जो कलर है वो काफ़ी अच्छा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब बस इस तरह से अलटते पलटते हुए हम इसे सेक लेते हैं।
अब हमें यहाँ पर गैस का फ्लेम लो कर देना है। अब हम करेंगे इसकी स्टफिंग। तो आप चाहें तो यहाँ पर टोमेटो केचप लगा सकते हैं, पिज़्ज़ा सॉस लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पर सेजवान सॉस लगाई है और आप हरे धनिया की चटनी भी लगा सकते हैं, मियोनीस लगा सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो या आपके फैमिली मेम्बर्स पसंद करते हो उस चटनी का आप यहाँ पर यूज़ कर लीजिए। और जब हम उसे फैला लेंगे चारों ओर, तब हम एक कॉर्नर पे इस तरह से स्टफिंग रखेंगे जो हमने तैयार की थी। बहुत ज़्यादा स्टफिंग ना भरें, थोड़ी सी स्टफिंग हम भरेंगे इसमें, एक चम्मच के करीब एक साइड पर ही रखेंगे और उसके बाद हम दूसरे साइड को फोल्ड कर देंगे। क्योंकि इसमें चीज़ थी तो जब ये गरम गरम रोटी टाइप में इसके ऊपर लगेगा तो चीज़ भी मेल्ट हो जाएगी और इसका बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये रेसिपी जितनी आसान है उतनी ही टेस्टी है, तो आप इसे अपने घर पर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब ये बिल्कुल रेडी है। अब हम।